Hi guys, welcome to question bank craft. आज मैं आपको लड्डू गोपाल जी के लिए नवरात्रि special एक बहुत ही न्यू स्टाइल की ड्रेस और दो डांडिया सेट्स बनाना सिखाऊंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने बकरम के ऊपर वेलवेट के क्लोथ को पेस्ट कर लिया है और अब देखिए यहाँ पे हम दो बार इसको फोल्ड करेंगे, मार्क लगाएंगे और उसके बाद यहाँ पे सेंटर से एक गोला कट करके आगे से हमें यहाँ पे कट देना है, जो हम नॉर्मली हर ड्रेस के घेरे में करते ही हैं। अब देखिए इस ड्रेस को अलग बनाने के लिए यहाँ पे मैं एक स्वान बना के इस पे लगाऊंगी। हम इसको स्वान स्टाइल ड्रेस बना रहे हैं। तो सबसे पहले एक रफ पेपर के ऊपर आप जैसे मैं बता रही हूँ वैसे एक स्वान को ड्रॉ कर लीजिए और उसके बाद हम इसके हिसाब से बकरम और फैब्रिक को कट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि ड्रेस तो न्यू स्टाइल की हम बनाना सीख ही रहे हैं, साथ में हम इसी के मैचिंग दो डांडिया सेट्स यहाँ पे तैयार करेंगे, तो आपको एक ही वीडियो में दो आइडियाज़ मिल जाएंगे डांडिया सेट्स के लिए भी। ये देखिए ये हमने रफ पेपर का स्वान ड्रॉ करके कट कर लिया है। अब सेम देखिए बकरम कट किया था और उसके ऊपर वाइट कलर का सेटन क्लोथ मैंने पेस्ट किया है। साटन का क्लोथ काफ़ी शाइन करता है, that's why मैंने इसका यूज़ किया है यहाँ पे। अब इसका बाकी सारा डिटेलिंग वगैरह का काम पूरा करते हैं। तो मेरे पास ब्लैक कलर का फैब्रिक था जिसका मैंने सर्कुलर पीस यहाँ पे कट करके पेस्ट किया है। आप ब्लैक स्टोन भी ले सकते हैं अगर इस टाइम पे आपके पास अवेलेबल हो। अब मैं ले रही हूँ यहाँ पे ब्लू कलर की बॉल चेन और इससे जो है हम इसकी लेयर देंगे यहाँ पे एकदम अच्छे से। मैं फेविकॉल लगाते लगाते इसकी लेयर दे दूँगी। और ये देखिए ये हमारा स्वान बनके तैयार है। बहुत ही अच्छा लग रहा है, ये बहुत ही सुंदर बना है और ड्रेस तो बहुत ही ज़्यादा खिल के आएगी हमारी इसको लगाने के बाद। तो अब घेरे के ऊपर हमें इस तरीके से इसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। ये देखिए ये आप अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं, जैसे भी आपको अपने घेरे पे इस पैच का यूज़ करना है आप वैसे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको आगे के कट वाले साइड पे लगा रही हूँ और बाकी मेरे पास कुछ फोम फ्लावर्स हैं जिनको मैं घेरे के अराउंड यहाँ पे इस तरीके से लगाऊंगी। येलो पिंक येलो पिंक इस कॉम्बिनेशन में हम इनको पेस्ट करेंगे। ये एक बहुत ही heavy swan style foam flowers के कॉम्बो के साथ बहुत ही प्यारी सी एक ड्रेस रेडी होने वाली है और आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी कमेंट्स पे बताइएगा कि ये आइडिया आप लोगों को कैसा लगा। तो देखिए फ्लावर्स हमने यहाँ पे फेविकॉल से पेस्ट कर ही लिए हैं। आप फेविबॉन्ड भी ले सकते हैं या फिर फैब्रिक ग्लू भी ले सकते हैं। अब चोली बनाने के लिए बकरम की पट्टी के ऊपर वेलवेट का क्लोथ हमने पेस्ट कर दिया है और इसके दोनों साइड्स पे यहाँ पे हमने पतले वाला गोटा भी लगा दिया है। ये देखिए बकरम के ऊपर मैंने किया है सारा वर्क।
और ये पतले वाला गोटा हमने लगाया है। आप कोई दूसरी पतली लेस भी ले सकते हैं या फिर गोटा है तो और भी अच्छी बात है, गोटा बहुत इजीली पेस्ट हो जाता है। अब देखिए चोली को हमने अटैच कर दिया वी शेप में जॉइन करके। दो फोम के फ्लावर चोली के ऊपर भी लगा दूंगी। ये देखिए फोम के फ्लावर के ऊपर भी हमने पर्ल्स लगा रखे हैं यहाँ पे। अब ये मेरे पास कुछ हाफ कट मोती है जो मैं इसके घेरे के ऊपर लगा दूंगी यहाँ पे। और इसी के साथ हमारी ये सुंदर सी नवरात्रि special ड्रेस अपने लड्डू गोपाल जी के लिए बनके बिल्कुल तैयार है। स्वान स्टाइल में हमने इसको बनाया है और ए टू जेड मैंने सब कुछ आपको एक्सप्लेन भी किया है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए अब दो डांडिया सेट्स भी बनाना सीख लेते हैं। तो चलिए अब डांडिया स्टिक्स बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए यहाँ पे मैंने बैम्बू की स्टिक के ऊपर एक्रेलिक पेंट से पेंट किया है। यहाँ पे मैंने एक्रेलिक पेंट से पेंट किया है, बट ये स्टेप ऑप्शनल है, आप ऐसे भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने मोतियों का एक लटकन खुद बनाया है, इसका भी मैं यूज़ करूँगी। तो देखिए यहाँ पे ग्लू लगा के डांडिया के ऊपर हम इसको पेस्ट करेंगे और इसके ऊपर से ही हम अपनी वूल को लपेटना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मैं ग्रीन कलर की वूल का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे हम लोग ऊन इसके ऊपर से ही लपेट रहे हैं सो that डांडिया पे ये जो हमने लटकन अटैच किया है ये भी पक्का हो जाए, और ऊन तो हमें लपेटनी ही है इसको एक अच्छा सा बेस देने के लिए। आप यहाँ पे साटन का रिबन भी ले सकते हैं अगर इस टाइम पे आपके घर में वूल अवेलेबल नहीं है तो। और ये देखिए इस तरीके से वूल को बड़े इजीली यहाँ पे मैं लपेट लूँगी। Here I am using Fevicol, आप फेविबॉन्ड भी ले सकते हैं या फैब्रिक ग्लू भी आप ले सकते हैं। और ये देखिए एक अच्छा सा बेस रेडी हो गया लटकन्स के साथ। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ स्टोन लेस। ये देखिए सिल्वर कलर की स्टोन लेस है जिसकी एक स्टोन की लेयर यहाँ पे मैं कट कर लूँगी। आप स्टोन चेन भी ले सकते हैं, इंडिविजुअली स्टोन्स भी यहाँ पे लगा सकते हैं। जो डेकोरेशन का मटेरियल आपके पास अवेलेबल हो उसका यूज़ यहाँ पे आप कर सकते हैं। अब देखिए अच्छे से फेविकॉल लगा के स्टोन लेस को इस तरीके से चिपका देंगे प्रॉपरली कट करते हुए। और ये देखिए दूसरी वाली भी लगा रही हूँ मैं। नीचे भी सेम चीज़ करनी है। अब यहाँ पे दो मेरे पास हाफ कट पर्ल्स है जिनको मैं इस तरीके से पेस्ट कर दूँगी। ये एक बीच का जो गैप आ रहा था वहाँ पे हमने लगा दिया है। और इसी के साथ ये हमारा डांडिया सेट बनके बिल्कुल तैयार है। मैंने एक पीस आपको भी बनाना दिखा दिया, एक मैंने ऑलरेडी रेडी करके रखा हुआ था। सो आई होप ये आपको दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा होगा। आज की वीडियो में मैं आपको दो सेट्स बनाना सिखाऊंगी। ये हमारी फर्स्ट सेट है जो काफ़ी ज़्यादा सुंदर बनी है। अब दूसरी सेट रेडी करेंगे। ये देखिए इसमें लटकन्स का है तो ज़्यादा अच्छा लग रहा है, लटकन बहुत प्यारे लगते हैं डांडिया में।
अब जो डांडिया स्टिक मैं यहाँ पे बनाऊंगी उसके लिए मैं एक पेन का यूज़ कर रही हूँ। ये यूज़ एंड थ्रो वाला पेन था तो इसकी रिफ़िल ख़त्म हो गई थी। अब यहाँ पे मैंने इसको इस तरीके से कट कर लिया है। अब इसके ऊपर मैं साटन रिबन को लपेटूंगी। पहले वाले में वूल का यूज़ किया था बेस में, इसमें साटन रिबन का यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए थोड़ी दूर तो यहाँ पे हम येलो वाला जो रिबन है उसको लपेट देंगे। और अब यहाँ पे मेरे पास रोज़ पिंक कलर का साटन रिबन है, उसको लपेट दूंगी मैं बीच वाले हिस्से में। फिर नीचे हमें वापस येलो वाले को ही लपेट देना है। और ये देखिए बहुत ही अच्छा सा इसका बेस रेडी हो गया है। अब ऊपर की तरफ एक मल्टीपल कलर का पॉम पॉम लगा रही हूँ मैं। साथ में मैंने लिया है पतले वाला गोटा और इससे जो है हम यहाँ पे पेस्ट करते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको पेस्ट कर लिया है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ ग्रीन कलर की वूल और यहाँ पे इस तरीके से ये जो जहाँ जहाँ पे हमने गोटा लगाया है उसके ठीक नीचे और ऊपर की तरफ यहाँ पे वूल लगानी है, तो वूल की एक बाउंड्री हो जाएगी और गोटा बीच में रहेगा। I hope आपको ये क्लियरली पता चल रहा होगा कि मैं किस टाइप से आपको समझा रही हूँ। अब देखिए यहाँ पे मैंने सर्कुलर शेप के मिरर्स लिए गए हैं जो हम इस तरीके से पेस्ट कर देंगे। नवरात्रि का कोई भी craft आप बनाएंगे तो उसमें मिरर, पॉम पॉम्स ये सब तो इम्पॉर्टेंट है ही, ये आपको यूज़ करना ही है। ये देखिए मिरर लग गए। अब एक बहुत ही सुंदर सा लटकन लगाएंगे इसके नीचे, जैसे इस पे मैंने लगाया है। ये एक हमने पॉम पॉम और वाइट कलर की बीड से लटकन बनाया है। तो मैंने बड़ी वाली सुई ली है जिसका छेद मोटा होता है और इसमें हमने ऊन को पिरो लिया है और अब यहाँ पे हम पॉम पॉम वगैरह डाल रहे हैं। सबसे पहले मल्टीपल कलर का पॉम पॉम और अब मेरे पास कुछ वाइट कलर की बीड्स हैं, इनको भी मैं यहाँ पे डाल दूँगी। यहाँ पे आप गोल्डन कलर की बीड्स भी ले सकते हैं या वाइट गोल्डन का कॉम्बिनेशन भी क्रिएट कर सकते हैं, कलरफुल बीड्स भी आप ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से। I hope आज का वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। एक ही वीडियो में हमने एक ड्रेस और दो डांडिया सेट्स बनाना सीखा है। ये देखिए ये हो गया। अब यहाँ पे एक नॉट लगा देते हैं इस तरीके से, खींचते हुए ऊपर की तरफ एक नॉट लगा देंगे यहाँ पे। और ये देखिए लटकन हो गया तैयार। नीचे भी मैंने एक नॉट लगा दी थी सो that pom pom भी थोड़ा पक्का रहे। अब यहाँ पे नीचे की तरफ ग्लू लगा के इसको पेस्ट कर दूंगी मैं। और इसी के साथ हमारी डांडिया स्टिक्स बनके बिल्कुल रेडी है। I hope आज का वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Radhe radhe.